Hello friends, shahida ki duniya में आप सभी का स्वागत है। चलो आज हम nimbu ka Achar बनाएंगे। ये लिए है मैंने एक किलो नींबू और अब हम इसको अच्छी तरीके से घिस लेंगे। मैं जिस तरीके से नींबू को घिस रही हूँ उसी तरीके से आप भी घिसें। इसकी इस तरीके से घिसें कि इसकी ऊपरी परत, पीली वाली परत हट जाए और वहाँ से हल्का सफ़ेद दिखना शुरू हो जाए। हम इसको इसलिए घिस रहे हैं ताकि इसमें से कड़वापन हट जाए और nimbu ka Achar अच्छा लगे। नींबू को एक ही जगह से ना घिसे, उसे गोल गोल घुमा घुमा कर घिसे ताकि पूरी तरीके से उसका ऊपरी पीलापन हट जाए और सफ़ेद दिखने लगे। आप देख सकते हो मेरा ये वाला घिस चुका है और मैं आपको दोनों नींबू में अंतर दिखा रही हूँ कितना अंतर है। इसी तरीके से आपको बाकी नींबुओं को भी घिस लेना है। तो चलिए हम सारे नींबू को घिस लेते हैं। ये मेरा लास्ट वाला नींबू है, ये मैंने सारे नींबुओं को घिस दिया है। अब इसको अच्छे से हम वॉश करेंगे साफ़ पानी में। ये वो पानी है जिसमें मैंने नींबू घिस घिस कर रखा था। ये पानी पूरी तरीके से पीला हो चुका है। अब मैं इस पानी में से सारे नींबुओं को निकाल कर एक थाल में रख लूँगी और साफ़ पानी में वापस से इन नींबुओं को डालकर अच्छी तरीके से धो लूँगी। ऐसा करने से ना नींबू में से कड़वापन पूरी तरीके से हट जाएगा। अब मैंने नींबू को अच्छी तरीके से धो लिया है। सभी नींबुओं को वापस से मैं एक थाल में निकाल लूँगी और इसे एक साफ़ कपड़ा बिछाकर मैंने ये चुन्नी लिया है और इसमें अपने सभी नींबुओं को इसी कपड़े पर फैलाकर सुखा लूँगी। आप देख सकते हो मैंने सभी नींबुओं को सुखाने के लिए इस कपड़े पर फैला दिया है और अब जब तक ये नींबू सूख रहे हैं तब तक मैं एक पतीले में पानी को गर्म कर ले रही हूँ।
आप देख सकते हो पानी गर्म हो चुका है और अब हम इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे।
ऐसे करने से पानी में कोई भी बैक्टीरिया नहीं होता है और हमारा nimbu ka Achar अच्छा और ये कुछ नींबू मैंने बचा कर रख लिए थे और अब हम इन सभी नींबुओं को हाफ कट कर देंगे और इन सभी नींबुओं के रस को निकाल लेंगे, एक बाउल में इकट्ठा कर लेना है।
स्वादिष्ट बनता है।
तो चलिए सभी नींबुओं का रस निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो सभी नींबुओं का रस निकल चुका है और लगभग ये आधी से एक कटोरी तक इसमें रस निकला है और ये सभी रस को हम छान कर अपने नींबू के अचार में डालेंगे।
जिन नींबुओं को मैंने सूखने के लिए रखा था वो नींबू सूख चुके हैं। अब हम इसको इस बरनी में डालेंगे। ये बरनी मेरी पुराने अचार की बरनी है, इसमें भी मैंने पहले nimbu ka Achar बनाया था जो ख़त्म हो चुका था और अब हम इसमें nimbu ka Achar बनाने जा रहे हैं। तो मैं इसमें सभी नींबुओं को डाल रही हूँ।
अब आप देख सकते हो मैंने इसमें सभी नींबुओं को डाल दिया है और अब हम इसमें ये नींबू के रस को डालेंगे छन्ने की मदद से छानकर, ताकि एक भी बीज इस अचार में ना जाए।
और अब हम इसमें डालेंगे सॉल्ट,
तो मैं आधा लगभग नमक इसमें डालूँगी।
क्योंकि इसमें पहले से भी थोड़ा नमक है पहले वाले अचार का। और अब हम जो पानी उबाला था वो ठंडा हो चुका है, उसे भी इसी अचार में हम डालेंगे छान कर।
इसमें मैंने
पानी अब डाल दिया है पूरा, आप देख सकते हो लगभग पानी से मैंने डब्बे को भर दिया है और सभी नींबू थोड़े से और इसको थोड़ा सा हम हिलाएंगे और फिर हमारा नींबू के अचार को दोपहर के धूप में इसको रख देंगे।
आधे से ज़्यादा तैरने लगे हैं। रोज़
कुछ ही दिनों के बाद ये नींबू गल जाएगा और
ये nimbu ka Achar तैयार है।
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहे। इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आशा है ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.